Hello friends, welcome to study with Dev. Study with Dev YouTube channel पर मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मॉडर्न फिजिक्स की जो सेकंड क्लास है, इसमें टोटल मैं पंद्रह एमसीक्यू आपके लिए लेकर आया हूं। बहुत शानदार एमसीक्यू मैं आपके लिए लाया हूं। फिजिक्स फिजिक्स केमिस्ट्री बायो की तीनों क्लासें आपके लिए रेगुलर होती है। ये क्लास तीन बजे आपकी होती है, आप सभी को पता है ही सही। और आप सभी के लिए रेगुलर यहाँ क्वेश्चंस आते हैं जो आपको रेगुलर चेक करते होंगे, जो क्लास लेते हैं उनको ज़रूर पता होंगे। ऐसे क्वेश्चंस मैं रेगुलर करवाता हूँ, एक भी क्वेश्चंस आपका फिजिक्स का नहीं जाने वाला बाहर जाएगा तो ओनली उनका डेटा अलग हो सकता है, लेकिन तरीका यही रहेगा, क्वेश्चंस इसी तरीके से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। यही चीज़ें आपको इन्हीं फॉर्मूलों के जरिए आपसे क्वेश्चंस करवाए जाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे इस छोटे से चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो फटाफट से अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन बटन भी ऑन कर लीजिए। आज की क्लास में अपन टोटल 15 एमसीक्यू करेंगे, जिसमें न्यूमेरिकल भी शामिल है और आपकी थ्योरेटिकल क्वेश्चंस भी दोनों तरीके से मैंने शामिल कर रखे हैं। आप सभी को पता है कि हम लिखकर, हाथ से लिखकर आपके लिए रेगुलर क्वेश्चंस लाते हैं ताकि आपको समझने में भी कोई डिफिकल्टी ना हो और अच्छी तरीके से आप समझ सको। तो चलिए अपन फर्स्ट क्वेश्चंस की ओर हम बढ़ते हैं, उसका आंसर आप बता दीजिए क्या इसका आंसर होने वाला है। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्या फर्स्ट क्वेश्चन आपका रहने वाला है कि प्रकाश के उपयोग, प्रकाश सेल के उपयोग है। सॉरी, पहले क्वेश्चन में ही गड़बड़ है कि प्रकाश सेल के उपयोग आपको बताना है। क्वेश्चन आपका रहने वाला है कि प्रकाश, प्रकाश यहाँ लिख देता हूँ मैं, प्रकाश सेल के उपयोग बताने, प्रकाश सेल के उपयोग क्या होंगे, प्रकाश सेल के उपयोग बताइए। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। फटाफट से इसका राइट आंसर कमेंट करिए दोस्तों। आपके सामने चार ऑप्शन दे रखे हैं, टेलीविज़न में, स्वतः चलित दरवाजों में, चोर घंटी में या ऑल ऑफ दीज. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? जो अगर तुक्के मारने एक्सपर्ट होंगे वो तुक्के मारने वाले तो इसका आंसर ऐसे ही बताएंगे, ऑल ऑफ दीज. तो इसका आंसर भी ऑल ऑफ दीज ही है। तो इसमें क्या टेलीविज़न में भी प्रकाश सेल का यूज किया जाता है, स्वतः चलित दरवाजों में भी किया जाता है, चोर घंटी में भी प्रकाश सेल का उपयोग होता है। इसके साथ साथ जो प्रकाश सेल का उपयोग है, प्रकाश सेल का उपयोग सड़क पर जो बत्तियाँ लगी रहती हैं, सड़क पर बत्तियों से, बत्तियों के स्वचालित स्विचों में भी प्रकाश सेल का यूज होता है। कि इसका जो प्रकाश सेल होता है उसका यूज सड़कों पर जो बत्तियां लगी रहती है उन बत्तियों के स्वचालित स्विचों में भी प्रकाश सेल का यूज होता है। ठीक है दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी का क्लियर हो गया होगा। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका बहुत शानदार क्वेश्चन रहने वाला है। कौन कौन इसका आंसर गलत करता है देखते हैं। हालांकि अभी बहुत सारे बोलेंगे कि हमारा लेवल इतना ईजी, इतना डाउन नहीं है। अभी देखते जाओ, अभी फर्स्ट एक दो क्वेश्चन तो अच्छे होने चाहिए जिससे आपको डिमोटिवेशन फील ना हो, लेकिन आगे जैसे जैसे क्वेश्चन आते हैं उनको करना है, किस प्रकार आप करोगे और किस प्रकार उनका आंसर होना चाहिए।
हेलो बच्चों, अगर आपको इंग्लिश बोलने में हिचकिचाहट होती है, अपने इंग्लिश इंटरव्यू की तैयारी करनी है और फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो तो आप सबके लिए एक गुड न्यूज। डाउटनट ऐप लाया है आप सबके लिए English Speaking Course, जहां इंग्लिश के टॉप टीचर्स आपको एकदम बेसिक से इंग्लिश बोलना सिखाएंगे, वो भी हिंदी भाषा में। यानी अब आप हमें से हर बच्चा अंग्रेजी बोल सकता है और साथ ही इस कोर्स के अंत में आप सबको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। तो अभी जाइए और डाउटनट ऐप पर यह कोर्स खरीदिए और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजिए। पूरे भारत में सबसे बढ़िया दाम और इतना टॉप क्वालिटी का कोर्स सिर्फ डाउटनट पर मिलेगा। कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में। न्यूमेरिकल है, ये सिंपल क्वेश्चन से सभी को आना चाहिए। ये इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है आपको कमेंट करके बताना है। तो इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान होता है दोस्तों वो कितना होता है, nine point one into ten की पावर कितना होता है। इसमें सभी 9.1 ही दे रखा है, लेकिन रि-, रियल कौन सा है, रियल आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका जो राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल राइट हो जाएगा। Nine point one into ten की power minus thirty one K जी होता है, क्योंकि इसमें पूछा हुआ है के जी में पूछा हुआ है, ठीक है। अब ये किसका, ये अगर ये, ये भी होता है, लेकिन ये क्या होता है, ग्राम में होता है, के जी में ये नहीं होता, ये ग्राम में होता है। नाइन पॉइंट इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन ग्राम होता है। के जी में पूछेंगे तो के जी में आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड ही राइट होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड राइट होगा। जबकि one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कुलाम ये आवेश होता है, आवेश का परिणाम होता है, ठीक है, किस पर, इलेक्ट्रॉन पर, ठीक है। प्रोटॉन पर भी ये आवेश होता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के आवेश में ये अंतर होता है कि इलेक्ट्रॉन के आवेश के आगे माइनस लग जाता है, लेकिन प्रोटॉन के आवेश के आगे माइनस नहीं लगता, वो धन, धन आवेशित होता है, जबकि इलेक्ट्रॉन क्या होता है, ऋणावेशित होता है, ऋणावेशित पार्टिकल्स होता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। इसका आंसर आप सभी को आ गया। अगला क्वेश्चन बताइए कि इसका आंसर कमेंट करिएगा आपको कि कौन सी घटना प्रकाश तरंग सिद्धांत के आधार पर नहीं, आधार पर समझ, आधार पर समझा नहीं जा सकता। कौन सी घटना को प्रकाश तरंग, प्रकाश के तरंग सिद्धांत के आधार पर समझा नहीं जा सकता? तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ध्रुवण, व्यतिकरण, विवर्तन या अपवर्तन। चार आपको चार दे रखी है। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे भी मानकर चलो, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये रहने वाला है। एम्स के अकॉर्डिंग भी ये क्वेश्चंस बहुत शानदार हैं। जो एम्स की तैयारी कर रहे हैं उन सभी स्टूडेंट से भी मेरी रिक्वेस्ट है, गुजारिश है कि इस वीडियो को या इस सेशंस को अधिक से अधिक शेयर करिएगा। जहाँ भी आप एम्स की तैयारी, जहाँ भी आप देखते हो उनको एक बार ज़रूर हमारे इस चैनल, छोटे से चैनल के बारे में भी बताना कि हम भी तैयारी करवाते हैं, बट तैयारी करवाते हैं, तैयारी नाम से तैयारी नहीं करवाते, तैयारी पूरी जड़ तक जाकर क्वेश्चंस लाते हैं। एम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चंस रहने वाले हैं। तो इस क्वेश्चंस का राइट आंसर आप कमेंट करिएगा। कौन सी घटना को प्रकाश के तरंग सिद्धांत के आधार पर समझा नहीं जा सकता? तो वह घटना है आपकी ध्रुवण। ध्रुवण जो घटना होती है, ध्रुवण को हम प्रकाश तरंग सिद्धांत के आधार पर नहीं समझ सकते, लेकिन अपना इसका right answer option number first हो गया। लेकिन व्यतिकरण, विवर्तन और अपवर्तन, इन तीनों घटनाओं व तीनों एक्सीडेंट्स को, तीनों घटनाओं को, तीनों प्रयोग को प्रकाश तरंग सिद्धांत के आधार पर समझा जा सकता है। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, बताइएगा। अब थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आपको ज़्यादा लग रहे होंगे, लेकिन इस चैप्टर से आते ही थ्योरेटिकल क्वेश्चन है जो नॉर्मल कल अपन ने करवाया था मॉडर्न फिजिक्स, उसमें एक ही फॉर्मूले के ऊपर सारे क्वेश्चन थे और आज भी जो न्यूमेरिकल आएंगे वो सारे एक ही फॉर्मूले के ऊपर आने वाले हैं। मैक्सिमम जो इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है वो एक ये फॉर्मूला सबसे इंपॉर्टेंट रहता है इस चैप्टर में। Lambda is equal to one two point seven यानी कि twelve point two seven upon V angstrom. ये फॉर्मूला सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे गोल्डन फॉर्मूला है इस, इस चैप्टर का। बस अगर आपको ये फॉर्मूला इस चैप्टर में से पता है या इस टॉपिक में से ये पता है जो अपना चल रहा है डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य वाला है, डे जो द्रव्य की द्वैत प्रकृति होती है, इसका जो चैप्टर चल रहा है उसके क्वेश्चन जो चल रहे हैं, अगर वो आप इस फॉर्मूले में, इस चैप्टर में ये फॉर्मूला रट लेते हो अच्छे तरीके से, ये फॉर्मूला आता है आपको, तो इसका मतलब आपको पूरा चैप्टर आता है। ठीक है, तो क्वेश्चन का आंसर बताइए कि डेविस जर्मर के प्रयोग में इलेक्ट्रॉन गन का कार्य क्या होता है। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। जो डेविस जर्मर प्रयोग होता है उसमें इलेक्ट्रॉन गन का, इलेक्ट्रॉन गन का प्रयोग क्या होता है, उसका आपको प्रयोग बताना है। तो जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप कमेंट कर दीजिए, क्योंकि डेविस जर्मर जो प्रयोग है इसमें मुख्यतः तीन भाग होते हैं जो आपको पता है। इसे तीन भाग कौन-कौन से होते हैं आपको पता होना चाहिए। एक तो होता है इलेक्ट्रॉन गन, एक होता है निकल क्रिस्टल और एक होता है आपका आयनन कक्ष, जिसे बोला जाता है आयोनाइजेशन चैम्बर। आयनो आयनाइजेशन चैम्बर होता है, मतलब चार तीन कक्ष होते हैं, मुख्यतः तीन भाग होते हैं किसके, इलेक्ट्रॉन जो डेविस जर्मर प्रयोग है इसमें जो इसकी स्ट्रक्चर है इसमें मुख्य तीन, तीन ही भाग होते हैं। कौन कौन से, इलेक्ट्रॉन गन और आपका निकल क्रिस्टल और आयनन कक्ष। आपको बताना है इलेक्ट्रॉन गन का काम क्या है। इसके साथ साथ मैं ये भी बताऊंगा आपको जो निकल क्रिस्टल हैं और आयनन कक्ष है उनका क्या क्या कार्य होते हैं, ये भी साथ के साथ आपको मैं कवर करवा दूंगा, ताकि आपको एक क्वेश्चन से तीन तीन चार चार क्वेश्चन क्लियर हो जाए। तो इससे एक क्वेश्चन तो ये क्लियर हो गया कि डेविस जर्मर के प्रयोग में जो काम आते हैं उसमें कितने भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं। कौन कौन से होते हैं वो भी मैंने बता दिया, और इनके क्या क्या काम होते हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो जो इलेक्ट्रॉन गन का कार्य होता है, इलेक्ट्रॉन गन का कार्य होता है कि ऊर्जा के इलेक्ट्रॉनों को उत्पन्न करना, यानी कि इच्छित ऊर्जा के, यानी कि तापीय उत्सर्जन विधि के द्वारा, तापीय उत्सर्जन विधि के द्वारा इच्छित ऊर्जा के इलेक्ट्रॉनों को उत्पन्न किया जाता है। किसके द्वारा, इलेक्ट्रॉन के द्वारा। कुल मिला के आपको इतना ध्यान रखना है कि ऊर्जा के इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन उत्पन्न किया जाता है, इलेक्ट्रॉनों को उत्पन्न किया जाता है किसके द्वारा, इलेक्ट्रॉन गन के द्वारा। ठीक है, आगे हम बात करते हैं तो इसका right answer option number third हो गया। लेकिन जो फर्स्ट ऑप्शन है आपतित इलेक्ट्रॉन पुंज को विवृत कौन करता है, विवर्तित कौन करता है, तो उसको विवर्तित करने का काम करता है निकल क्रिस्टल के द्वारा। यानी कि जो निकल क्रिस्टल होता है वो क्या करता है, वो आपतित इलेक्ट्रॉन पुंज को विवर्तित करता है। तो ये भी ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि डेविस जर्मर के प्रयोगों में इलेक्ट्रॉन गन के जगह मान लो इलेक्ट्रॉन गन का नहीं आए क्वेश्चन वहाँ आ जाए आपके निकल क्रिस्टल का काम क्या होता है, तो निकल क्रिस्टल के द्वारा आपतित इलेक्ट्रॉन पुंज को विवर्तित किया जाता है।
जो आयनन कक्ष होता है, आयनन कक्ष क्या काम करता है? आयनन कक्ष काम करता है विवर्तित इलेक्ट्रॉन किरण पुंज को संसूचित करने का, यानी कि उनको एक तरह सिकोड़ने का, अपने पास लाने का, उनको अपने पास ग्रहण करने का काम करता है। यानी कि जो इलेक्ट्रॉन विवर्त विवर्तित इलेक्ट्रॉन पुंज होते हैं, किरण पुंज होते हैं, उनको क्या करता है? संसूचित ग्रहण करने का काम करता है कौन? आयनन कक्ष। बाकी जो आपका है विवर्तित ग्रेटिंग की भांति व्यवहार करता है, तो विवर्तन ग्रेट ग्रेटिंग की भांति कौन व्यवहार करेगा? जो उनको विवर्तित करेगा, यानी कि इलेक्ट्रॉन पुंज को विवर्तित करने वाला कौन होता है? वो होता है निकल क्रिस्टल। निकल क्रिस्टल किसकी तरह व्यवहार करता है? निकल क्रिस्टल व्यवहार करता है आपका विवर्तन ग्रेटिंग की भांति भी व्यवहार करता है। तो अपना सारे डाउट क्लियर हो गए, सारे इस, इस सवाल से या इस क्वेश्चन से जितने भी नेक्स्ट क्वेश्चन बनने वाले थे वो भी मैं आपको साथ के साथ क्लियर करता चल रहा हूँ। आपको I think समझ में आ रहा होगा या नहीं आ रहा वो आपके कमेंट करके बताओगे तभी मुझे पता लगता है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा बंदा सबसे पहले बताएगा, तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा कि वी विभव से त्वरित एक इलेक्ट्रॉन, यानी कि वी, वी तो विभव है, उससे त्वरित एक इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन की डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य कितनी लेमड़ा है, तो चार वोल्ट, चार वोल्ट विभव से त्वरित इलेक्ट्रॉन की डी ब्रोगली, डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य क्या होगी। तो मैंने आपको इस चैप्टर की जान वाला फॉर्मूला बताया था, उस फॉर्मूले का यूज कर कर आप इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करिएगा। क्या होगा इसका आंसर, जल्दी कमेंट करके बताइए, जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे महत्वपूर्ण फॉर्मूला मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ और उसी फॉर्मूले का यूज कर कर आपको इसका आंसर बताना होगा। वी विभव से त्वरित इलेक्ट्रॉन की डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य लेमड़ा है, तो वी फोर वोल्ट विभव से त्वरित इलेक्ट्रॉन की डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य क्या होगी, जल्दी से कमेंट करके इसका आंसर आप सभी बता दीजिए। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होने वाला है वो आपका होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, बिल्कुल राइट हो जाएगा। किस प्रकार, क्योंकि आप सभी को पता है कि lambda is equal to twelve point two seven upon root volt root V, इस फॉर्मूले का यूज कर कर हम आगे निकालेंगे, क्योंकि अपने पास क्या होता है, जो अपने पास इसने दे रखा है स्टार्टिंग में, तो देख सकते हो ये फॉर्मूले का अपन ने यूज किया, इसको अपन लिखते हैं, मान लो ये कांस्टेंट है, ये संख्या है, तो दो, दो बार लिखनी है तो इसको समानुपाती में लिख सकते हैं, अगर समानुपाती लिखेंगे तो इसका कुछ भी वैल्यू हो सकती है। तो इसको अगर लिखना है आगे lambda one upon lambda two is equal to root V two upon root, root V one, इस, इसको व्युत्क्रमानुपाती होते हैं, क्योंकि जो रूट we जो आपका लेमड़ा होता है, डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य होता है, वो विभवांतर के वर्ग के नहीं वर्गमूल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो उस फॉर्मूले को उसको आगे लिखकर हम सोल्व करते हैं। तो हमें वी टू की वैल्यू कितनी है, वी टू की वैल्यू अपने पास है फोर वी, वी वन की वैल्यू ओनली वी है, और अपन को लेमड़ा वन की वैल्यू लेमड़ा दे रखी है, तो अपन को निकालना है क्या, लेमड़ा टू निकालना है। तो लेमड़ा टू निकालने के लिए इसको आगे अपन सोल्व करते हैं, रूट वी से रूट वी कट गया और बचा क्या, फोर का रूट कितना होता है, टू होता है, यानी कि फोर का जो वर्गमूल होगा टू हो गया, तो यानी कि क्या पड़ जाएगा, क्या हो गया इसका answer, root two is equal to, sorry lambda two is equal to lambda upon two, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब आपको ये क्वेश्चंस आई थिंक समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं, उससे पहले मैं आपको छोटी सी गुजारिश करता हूं, अगर आपको ये क्लास अच्छी लग रही है तो आज बोल रहा हूं आपसे लाइक ज़रूर कर देना अगर अच्छी लग रही हो। डिसलाइक करने वाले मुझे पता है वो क्लास स्टार्ट नहीं होती उससे पहले डिसलाइक करके चले जाते हैं। अगर आपको अच्छी लगती है तो ज़रूर इसको लाइक करके जाना। दूसरी बात, आपका जो स्टडी प्लान जो मैं डेली रेगुलर आपके लिए पब्लिश करता हूँ वो स्टडी प्लान आपके लिए क्या जब सही रहता है या नहीं रह रहा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का कमेंट आ रहा है कि क्या इस स्टडी प्लान में हम नहीं पढ़ पा रहे तो क्या दिक्कत आ रही, आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हो। दोस्तों स्टडी प्लान आपको फॉलो करना होगा। स्टडी प्लान में मैं अलग टॉपिक दूंगा और आपकी क्लासेज में अलग टॉपिक होने वाला है। आपको ये मान के नहीं चलना है कि हमें वही टॉपिक पढ़ना है। अगर आप अलग-अलग टॉपिक पढ़ोगे तो आपका अच्छी तरीके से रिवीजन होगा। मान लो एक टॉपिक इधर चल रहा है अपना मॉडर्न फिजिक्स जैसे इधर चल रही है, और उधर आपको मैंने आज कौन सा टॉपिक दे रखा है आपको, आपको वहाँ दिया था, आज जो भी टॉपिक दिया था अच्छे तरीके से टॉपिक दिया था, विद्युत, विद्युत धारा वाला जो टॉपिक दिया था उस टॉपिक से आप पढ़ो ताकि वो भी आपका अच्छे से रिवाइज हो जाएगा, फिर ये टॉपिक भी रिवाइज हो जाएगा। लेकिन मैं उनको स्टडी प्लान को मेरे अकॉर्डिंग ऐसे मॉडिफाई करूँगा कि आपको कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। तो घबराए ना और प्लान को अच्छी तरीके से फॉलो करते रहिए। सिलेक्शन और अलॉटमेंट लेटर आपके हाथों में होगा एक दिन, अगर आप इस प्लान को अभी से फॉलो करते हुए चलते हो तो। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। अच्छा क्वेश्चन है, यदि गतिशील कण की गतिज ऊर्जा ई है, यानी कि एक गतिशील कण है जिसकी गतिज ऊर्जा क्या है, ई है, तो डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य ऊर्जा क्या होगी। आपको ये सीधा सीधा फॉर्मूला है जो मैंने क्लास ली थी, क्लास से जब अगर आपने मॉडर्न फिजिक्स की क्लासें नहीं ले रखी हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मॉडर्न फिजिक्स की जितनी भी क्लासें हैं सारी क्लासें अभी से ले लीजिए, क्योंकि वो क्लासें भी इंपॉर्टेंट है, वो क्लासें और ये क्लासें अगर आप ले लेते हो तो आपका सिलेक्शन श्योर है, आपको कोई नहीं रोक सकता। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है कि यदि गतिशील कण की गतिज ऊर्जा ई है तो डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य होगी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, यानी कि अपन को लेमडा का मान निकालना है। मैंने बोला था अपन में बस इस चैप्टर में या इस टॉपिक में पूरा ही अपन को लेमडा लेमडा से संबंधित है, तरंग दैर्घ्य से यानी कि वेवलेंथ ही हमें निकालनी रहेगी। तो बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्या ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल राइट हो जाएगा, किस प्रकार होगा ये आपको समझ में आ गया होगा। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, क्योंकि लेमडा इज इक्वल टू होता है एच अपॉन पी, यानी कि H upon M V. M V क्या है यहाँ पे, एम इस द्रव्यमान और वेग, यानी कि अगर इसको ई, ई इज इक्वल टू क्या होता है, ई इज इक्वल टू आप सभी को पता है, ई इज इक्वल टू होता है one upon one upon two M V square. तो अपन को यहाँ पे वी, वी की वैल्यू निकालनी और इसमें पुटअप कर देनी। तो वी की वैल्यू अपन अगर यहाँ से निकालते हैं या एम वी की वैल्यू अपन निकाल लेते हैं, यानी कि एम वी की वैल्यू निकालने के लिए क्या करना होगा, एम वी की वैल्यू निकालने के लिए इस साइड भी अपन को नीचे इधर वी और इधर वी से मल्टीप्लाई करना होगा, यानी कि यहाँ से ये कट जाएगा, ठीक है। बचा क्या, बचा अपने पास एम वी की वैल्यू अपन को निकालनी है, तो एम वी की वैल्यू अपन यहाँ से निकाल सकते हैं इजी तरीके से। एक मिनट रुको, यहाँ से अपन एम वी की वैल्यू निकालते हैं। अपन यहाँ से एम वी की भी ना निकाले, अपन ओनली निकाले, अगर वी की वैल्यू यहाँ से निकालते हैं तो ये टू यहाँ ऊपर आ जाएगा, यानी कि टू ई हो जाएगा अपॉन जो एम है एम नीचे आ जाएगा, यानी कि v is equal v square is equal to क्या ये हो गया, तो v, v is equal to क्या हो जाएगा टू ई, यानी कि root two E upon M हो जाएगा। इसको अपन को कुछ नहीं करना, सिंपली इस फॉर्मूले में पुटअप करना है और उनको काट पीट के अगर आंसर निकालेंगे तो अपने पास ये आ जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड अपना आंसर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, बिल्कुल गोल्डन फॉर्मूले पे क्वेश्चन है, देखते हैं कौन कौन इसको गलत करता है, किस किस का इसका आंसर गलत आता है। जल्दी से इसका आंसर कमेंट करके बताइए कि 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा के इलेक्ट्रॉन की तरंग दैर्ध्य होगी, तो 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा के इलेक्ट्रॉन की तरंग दैर्ध्य क्या होगी, फटाफट से इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप बताइए। दोस्तों इसमें बहुत सारे गलत करेंगे या टाइमिंग लेंगे, बहुत सारा आपका टाइम कंज्यूम होने वाला है, लेकिन मैं इसका भी शॉर्ट ट्रिक आपको बताऊंगा यहाँ पर, तो आपका टाइम कंज्यूम बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। अपने को उसने दे रखा है ऊर्जा दे रखी है, ध्यान रखना ये विभवांतर नहीं दे रखा अपन को, ऊर्जा दे रखी है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट दे रखा है, ऊर्जा दे रखी है। तो इसके लिए कौन सा फॉर्मूला यूज होगा, तो इसके लिए फॉर्मूला तो आपको देखो दो फॉर्मूला यूज हो रहे हैं यहाँ पे, एक तो ये फॉर्मूला करेंगे, बहुत सारे यूज करेंगे, अभी ये वाला फॉर्मूला भी यहाँ पे यूज करेंगे, बहुत सारे ये फॉर्मूला यूज करेंगे, लेकिन मैं इसमें रिकमेंडेड करूँगा कि आप फॉर्मूला यूज करें। यहाँ पे बारह पॉइंट सत्ताईस, बारह पॉइंट सत्ताईस रूट वी, इस फॉर्मूले से आप इजी तरीके से इसका आंसर निकाल पाओगे। अब वो किस प्रकार से निकाल पाओगे आप, तो जल्दी से पहले आप बताइए, क्योंकि ये फॉर्मूला भी यूज होगा, ये भी यूज होगा, लेकिन ये वाला जो फॉर्मूला है ये बहुत लेंथी पड़ जाएगा आपका, क्या हो जाएगा, बहुत लेंथी पड़ जाएगा, शॉर्ट फॉर्मूला ये रहेगा। तो चलिए आपका आंसर अगर आ गया हो तो अच्छी बात है, नहीं आया हो तो फिर भी मैं आपको इसको करवा देता हूँ। फॉर्मूला आपको किस प्रकार अप्लाई करना है, क्योंकि आप सभी को दे रखा है इन्होंने ऊर्जा, यानी कि ई इज इक्वल टू क्या दे रखा है अपन को, ई इज इक्वल टू उसने दे रखा है 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट हमें दे रखा है, ठीक है, 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट हमें ई इज इक्वल टू दे रखा है। लेकिन आपको फॉर्मूला पता होगा, कल वाले क्लास में अपन ने देखा था ई इज इक्वल टू क्या होता है, ई वी नोट होता है, यानी कि जो ये क्या है, ये विभवांतर है, ठीक है, विभवांतर ई नोट या निरोधी विभव या विभव भी इसे बोल सकते हैं। तो हमें ई दे रखा है, तो ई की वैल्यू अपने पास 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और ई नोट, तो इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन कट गया, यानी कि V naught is equal to क्या बच गया, 100 वोल्ट अपने पास आंसर बच गया, यानी कि विभवांतर अपने पास 100 वोल्ट बच गया है। सिंपली अब कुछ नहीं करना, अपने पास विभवांतर 100 वोल्ट आ गया, तो अपने पास फॉर्मूला है कौन सा, जो गोल्डन फॉर्मूला है अपने पास कौन सा वाला, lambda is equal to twelve point two seven upon root V, इसमें वैल्यू पुटअप करनी है।
two seven upon root hundred. Hundred का रूट कितना होता है, दस होता है, यानी कि वन पॉइंट टू, दस का भाग उसमें देंगे वन पॉइंट टू सेवन, ये एंगस्ट्रॉम में अपना आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट होगा। ठीक है, देख सकते हो आप। अब अगर आप उस फॉर्मूले से भी करोगे तब भी आपका आंसर वही आएगा, यानी कि विभवांतर आपका सौ होगा और इलेक्ट्रॉन के लिए ये फॉर्मूला यूज करते हैं और इसमें वैल्यू पुटअप करेंगे तो इसका रूट सौ का रूट कितना होता है, दस होता है, और दस से भाग देंगे तो कितना आएगा अपने पास, one point two two seven angstrom अपना आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट होगा दोस्तों। ठीक है, अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं तो अभी से इसको लाइक करके और शेयर जरूर कर देना। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन से आपका क्वेश्चन नंबर एट कि समान विभवांतर से त्वरित, समान विभवांतर से त्वरित ड्यूट्रॉन और प्रोटॉन की तरंग दैर्ध्य का अनुपात होगा, यानी कि सेम सेम तो उनका विभवांतर क्या है, V is equal to दोनों का we one और we to क्या है सेम है, यानी कि वी, वी डी और वी पी, वी डी और वी पी क्या है सेम है। तो समान विभवांतर से त्वरित इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का तरंग दैर्ध्य हमें ज्ञात करना होगा। तो बताइए वी इसका क्या होगा इसका आंसर। अब आप सभी को एक चीज़ और ध्यान होनी चाहिए कि प्रोटॉन और ड्यूट्रॉन दोनों के इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, दोनों के इलेक्ट्रॉन, दोनों पर इलेक्ट्रॉन जो होते हैं इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं। इन पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है, सेम होती है। किस पर, चाहे ड्यूट्रॉन हुआ चाहे प्रोटॉन हुआ, इलेक्ट्रॉनों की संख्या सेम होती है, या ट्राइटेम होगा, ट्राइटेम भी इलेक्ट्रॉनों की संख्या सेम होती है। क्यों? क्योंकि जो आपका ये एक तरह से इनमें न्यूट्रॉनों की संख्या, सॉरी हाँ, न्यूट्रॉनों की संख्या बढ़ जाती है, क्योंकि हाइड्रोजन के, हाइड्रोजन के जो परमाणु होते हैं, हाइड्रोजन का परमाणु एक में जिसमें कोई न्यूट्रॉन नहीं होता एक होता है जिसमें ड्यूट्रॉन जिसका परमाणु भार बढ़ जाता है, डबल हो जाता है, लेकिन उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या सेम रहेगी। ट्राइटियम में द्रव्यमान तीन होता है, लेकिन उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या तो ए, एक ही रहेगी, प्रोटॉन की संख्या भी एक ही रहेगी, लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या उसमें बढ़ जाती है। जो ड्यूट्रॉन और प्रोटॉन होता है इन सभी में इलेक्ट्रॉनों की संख्या सेम होती है। तो देखते हैं आगे किस प्रकार इसका आंसर आएगा। तो सभी का आंसर इसका आ रहा होगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सेकंड बिल्कुल, सॉरी ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट आ रहा है इसका, सभी का आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अब किस प्रकार होगा ये, तो आप सभी को पता है फॉर्मूला है lambda is equal to H upon two M E, ठीक है, यानी कि यहाँ पर अपने पास विभवांतर से कोई संबंध नहीं आया, यहाँ पे आपको एक तो द्रव्यमान दे रखा है और आपको ई दे रखा है। तो अब इसमें देख लेना, मतलब ई इज इक्वल टू क्या होता है, ई इज इक्वल टू अपन ने अभी फॉर्मूला किया था, E is equal to E V naught भी होता है, यानी कि विभवांतर तो सेम हो गया। अब इलेक्ट्रॉन क्या होता है, इलेक्ट्रॉन भी दोनों पे ड्यूट्रॉन हुआ चाहे प्रोटॉन हुआ, इलेक्ट्रॉन भी सेम होगा, तो यानी कि ई क्या होगी, ई भी ड्यूट्रॉन और प्रोटॉन की ई भी क्या हो जाएगी, सेम हो जाएगी। ठीक है, तो दोनों की ऊर्जा भी जो ऊर्जा है वो भी क्या हो गई, सेम हो गई। इलेक्ट्रॉन चाहे न्यूट्रॉन, सॉरी चाहे ड्यूट्रॉन हुआ चाहे प्रोटॉन हुआ, दोनों की जो ऊर्जा है वो सेम हो गई, यानी कि जो फॉर्मूला बनता है वो क्या बनेगा, एच क्या, एच ऑलरेडी कांस्टेंट है तो उसको एक लिख देंगे समानुपाती में, टू ऑलरेडी कांस्टेंट है तो टू जैसा का जैसा हट गया, एम एम बच गया और ई ई समान हो गया दोनों को, तो दोनों की तरफ से कट जाएगी। तो लेमड़ा व्युत्क्रमानुपाती होता है रूट एम के। तो रूट एम एम क्या होता है आप सभी को पता है, ड्यूट्रॉन का जो द्रव्यमान होता है वो क्या होता है, टू एम पी होता है, यानी कि जितना प्रोटॉन का होगा उसका डबल किसका हो जाता है, किसका हो जाता है, ड्यूट्रॉन का हो जाता है। ट्राइट्रेम की बात करें, ट्राइट्रेम में ट्रिपल हो जाता है। और अगर हम अल्फा कण की बात करते हैं तो अल्फा कण में, अल्फा कण में आपका क्या होता है, जो द्रव्यमान होता है वो चार गुना हो जाता है और इलेक्ट्रॉन दो गुना हो जाते हैं प्रोटॉन की तुलना में। ठीक है, आगे बात करते हैं तो इसका जो रहेगा प्रोटॉन का, प्रोटॉन का एमपी हो जाएगा। तो हम वैल्यू पुटअप करके आंसर सिंपल निकालते हैं, देखते हैं इसमें मैंने कर रखा है। तो ये देख सकते हो समान विभव मतलब ऊर्जा भी समान होगी, क्योंकि, क्योंकि दोनों का इलेक्ट्रॉन समान है तो ऊर्जा क्या हो जाएगी, बिल्कुल समान हो जाएगी। तो देख सकते हैं इसमें lambda D upon lambda P is equal to lambda D ऊपर चला जाएगा क्योंकि व्युत्क्रमानुपाती होता है तो उल्टा होगा। तो lambda D is equal to क्या होता है, टू एम पी, यानी कि टू एम पी होता है तो इसको value two M P, M P से एम पी कट जाएंगे, एम पी से एम पी कटने के बाद लास्ट में जो अपने पास आंसर बचता है वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला बच जाता है, वन अपॉन रूट टू अपना बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन नंबर एट तक अपनी सारी बात कंप्लीट हो गई। क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर हम बढ़ते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, कोई भी गलत नहीं करेगा, आना चाहिए बस आपको कैलकुलेशन आएगी तो इसका आंसर आप इजी तरीके से करोगे। ठीक है, तो बताइए इसका आंसर क्या होगा कि एक इलेक्ट्रॉन गन में त्वरक वोल्टता पचास हज़ार वोल्ट है तो इलेक्ट्रॉन की डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य होगी। तो बताना है आपको इलेक्ट्रॉन की डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य क्या होगी। जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप बताइए क्या होने वाला है इसका राइट आंसर। तो सभी कमेंट करिए इसका answer. Zero point five five angstrom, zero point zero five M five five angstrom, zero point zero seven seven angstrom या zero point zero nine five angstrom. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वो आप सभी कमेंट करके बताइए, क्योंकि आप सभी के आंसर पहले आने चाहिए, नहीं तो आप ऐसे तो आपको चीटिंग हो जाएगी। तो आप सभी पहले कमेंट करिए। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल राइट होगा। एक पते की बात मैं आपको बता दूं, आप सभी के लिए PCB की ई बुक्स की ऑफर सेल चल रही है, इसमें आप पीडीएफ ले सकते हो ओनली हंड्रेड रुपये में। PCB की तीनों सब्जेक्ट की ई बुक्स आपको मिल जाएगी, तीनों सब्जेक्ट की आप ई बुक्स ले सकते हो। ठीक है, zero point zero five five angstrom इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल राइट होगा, क्योंकि आप सभी को पता है golden formula lambda is equal to बारह पॉइंट सत्ताईस अपॉन रूट वी. कुछ नहीं करना, वी की वैल्यू अपन को दे रखी है, रूट वी की वैल्यू कितनी दे रखी है अपन को पचास हज़ार दे रखी है।
तो इसको किस प्रकार लिखा लेंगे, यानी कि इनका एक एक जीरो इनमें से उठा लेंगे, यानी कि सौ तो बाहर आ गए, अंदर पाँच रह गए। रूट पाँच की वैल्यू कितनी होती है, आपको रूट पाँच की वैल्यू पता होनी चाहिए। रूट पाँच की वैल्यू होती है टू पॉइंट टू थ्री, ठीक है, ये रूट पाँच की वैल्यू होती है। इससे टू पॉइंट टू थ्री से इसको काटते हैं तो फाइव पॉइंट फाइव जीरो बार कट जाता है। जब इसको सौ से और मल्टी डिवाइड करते हैं तो zero point zero five five अपना आंसर आ जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। तो दोस्तों आपको क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हैं नहीं लग रहे, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताना जब ऑफलाइन कमेंट आपका हो तब, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की व्याख्या किससे होती है? इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की व्याख्या किससे होती है? माइकल्स प्रयोग से, डेविस जर्मर प्रयोग से, रोजन प्रयोग से या रदरफोर्ड प्रयोग से। चार प्रयोग आपके सामने हैं, तो आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा कि इलेक्ट्रॉन तरंग प्रकृति की व्याख्या किससे होती है? माइकलेंस प्रयोग से, डेविस जर्मर प्रयोग से या रोजन प्रयोग से या रदरफोर्ड प्रयोग से। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका रहेगा वो होगा option number second, Davisson Germer प्रयोग के द्वारा हम इसकी व्याख्या करते हैं। डेविस जर्मर प्रयोग जो होता है इसमें तीन भाग होते हैं, इलेक्ट्रॉन गन, निकिल क्रिस्टल, आयनन कक्ष कक्ष, ये सभी तीन भाग होते हैं। इन तीन भागों की मदद से ही हम इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति की व्याख्या कर पाते हैं और डेविस जर्मर प्रयोग की मदद से ये होती है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका इलेवन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपका कि एक प्रोटॉन तथा एक अल्फा कण समान विद्युत विभव से त्वरित किए जाते हैं। क्या समान विभव से त्वरित किए जाते हैं? और तो डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का अनुपात क्या होगा? अब इसमें बहुत सारे, अब इसमें हो गए कंफ्यूज। मैंने इसके बारे में थोड़ा सा बता तो दिया था, लेकिन फिर भी इसमें कंफ्यूज होंगे। अल्फा कण दे रखा है अपन को, प्रोटॉन दे रखा है, तो इसका आंसर क्या होने वाला है? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। ऑप्शन है वन अनुपात टू, टू रूट टू अनुपात one, root two root two one अनुपात वन, टू अनुपात वन। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा जल्दी से आप कमेंट करिए, क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़ा लेंथी पड़ेगा यहाँ पर, आपको आना जरूरी है, आना जरूरी है। प्रोटॉन दे रखा है, अल्फा कण दे रखा है, ध्यान रखना अल्फा कण है यहाँ पे, बीटा कण या न्यूट्रॉन ड्यूट्रॉन ट्राइट्रियम नहीं है, अल्फा कण है, ये बात ध्यान रखना। तो प्रोटॉन का द्रव्यमान आपको पता है, प्रोटॉन के द्रव्यमान को अपन एमपी के रूप में लिख सकते हैं। जो अल्फा कण होता है, अल्फा कण के द्रव्यमान को एम अल्फा के रूप में हम लिख देंगे। कैसे लिखेंगे? एम अल्फा इसको लिख देंगे। M alpha is equal to क्या होता है? M alpha is equal to होता है चार एम पी। क्या होता है? चार एम पी। जो प्रोटॉन का प्रोटॉन में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो कितने होते हैं? ई होते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन के जो आवेश होता है ई होता है, लेकिन जो अल्फा कण होता है, अल्फा कण पर आवेश कितना होता है? फोर ई होता है। कितना होता है? सॉरी फोर ई नहीं, टू ई होता है। इसमें कितना होता है? टू ई होता है। अल्फा कण क्या होता है? अल्फा कण के बारे में आपको पता हो, अल्फा कण एक तरह से हीलियम नाभिक होता है। हीलियम नाभिक में आप सभी को पता है कितने प्रोटॉन होते हैं, उसमें दो प्रोटॉन होते हैं, उसका द्रव्यमान जो होता है उसका द्रव्यमान चार होता है।
आपको पता है इसे, क्योंकि अल्फा कण एक तरह से हीलियम नाभिक ही है और इसका जो हीलियम का जो इलेक्ट्रॉन होता है, इलेक्ट्रॉन की संख्या भी इसमें दो होती है। तो ये चीज़ें आपको क्लियर हो रही होगी सारी चीज़। अल्फा कण क्या होते हैं, प्रोटॉन क्या होता है। प्रोटॉन को अपन नॉर्मली मानकर चलते हैं हाइड्रोजन परमाणु के अकॉर्डिंग, लेकिन जो अल्फा कण होते हैं, अल्फा कण को हम हीलियम नाभिक के रूप में मानते हैं और हीलियम नाभिक ही होता है, यानी कि कुल मिला के जो आपका अल्फा कण होता है वो हीलियम नाभिक होता है। हीलियम नाभिक में चार द्रव्यमान होता है हीलियम नाभिक का, दो इलेक्ट्रॉन होते हैं उसमें और दो इसमें प्रोटॉन होते हैं। तो ये चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए। तो आप याद रखना कि इसका द्रव्यमान कितना होता है, चार एम पी होता है। ठीक है, अब इसमें कुछ नहीं करना, सिंपली वैल्यू पुटअप करके आंसर निकालना है। कौन से फॉर्मूले का यूज करके, तो अपना जो फॉर्मूला है जाना माना formula H upon two M E, ठीक है, ई इज इक्वल टू क्या होता है, E is equal to E V, यानी कि किसका ई, एक तो ई होगा आपका पी का और एक ई होगा अल्फा का, दोनों का अपन लिखते हैं आगे। तो देख सकते हैं आगे मैंने इसका सॉल्यूशन आपके लिए लिख रखा है, तो सभी देखना। सबसे पहले मैंने क्या किया, इसको आगे सोल्व किया, तो ये आगे सोल्व हुआ। सबसे पहले ये फॉर्मूला यूज किया H upon root two M E, इसको और आगे सोल्व किया H upon root two M E, यानी कि ई जो आपका इलेक्ट्रॉन वाला ई है और वी नोट यानी कि विभव। ठीक है, इसको आगे हम सोल्व करते हैं तो लेमड़ा पी, लेमड़ा पी यानी कि सबसे पहले लेमड़ा पी का लिखते हैं, तो लेमड़ा पी का इस प्रकार आएगा, यानी कि पी पी यहाँ पे आ गया जो, और जो सेम सेम है वो चीज़ें कट गई। ये इधर किसका आ गया, अल्फा आ गया, एच एच सेम सभी में सेम है तो एच कट गया, टू सभी में सेम है कट गया, वी नोट समान है, क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि विभव समान है तो वी से वी कट गया। अब बचता है आपका एम, ऊपर क्या बच गया, ऊपर आपका बच गया M alpha and M E. तो इसमें कुछ नहीं करना, सिंपली एम अल्फा की वैल्यू मैंने आपको बताई थी चार एम पी होता है, और एम एल ई अल्फा की वैल्यू हमें बताई थी टू ई पी होता है। तो इनको सीधा ई पी सी पी कट गया, एम पी से एम पी कट गया, तो ऊपर क्या बचता है, ऊपर आपका बचा root two root four into two, यानी कि ऊपर एट बच गया और नीचे वन बच गया, रूट वन, यानी कि रूट एट ऊपर बच गया। रूट एट का क्या होता है, टू रूट टू होता है, ठीक है, टू रूट टू होता है। तो आंसर क्या हो गया अपना, ऑप्शन नंबर यही हो जाएगा टू रूट टू अपना बिल्कुल ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसमें जो ऑप्शन नंबर सेकंड था टू रूट टू अपना बिल्कुल आंसर हो जाएगा। तो ये इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। तो दोस्तों आपको ये क्वेश्चन अब समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व अपना है, सभी कमेंट करके बताना कि यदि इलेक्ट्रॉन का वेग बढ़ा दिया जाए तो संबंधित डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य का क्या होगा। आपको जो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला याद रख लेना, फॉर्मूला आपका स्टार्ट होता है एच अपॉन पी और H upon M V, H upon two root M E, बस ये तीन फॉर्मूले है। इसके अलावा एक सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जो रहेगा इस चैप्टर में, ये फॉर्मूला अपन को देख लेना है ताकि इसी फॉर्मूले से क्वेश्चन आता है, कोई बाहर की चीज़ आपको नहीं पूछता, जो भी एग्जामिनर पूछता है वो यहीं से पूछता है। तो ये चार पांच फॉर्मूले जो आपको बस यहीं से घूम फिरा के क्वेश्चन, घूम फिर के क्वेश्चन सारे यहीं से आने वाले हैं। ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन हैं, बट ये क्वेश्चन भी इन्हीं में से हैं। तो बताइए यदि इलेक्ट्रॉन का वेग बढ़ा दिया जाए तो संबंधित डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य क्या होगा, तो उसका क्या होगा, तो सिंपली बात है, अपन को अभी फॉर्मूला देखा था V is equal to H upon P. P क्या है यहाँ पे, संवेग है। संवेग का फॉर्मूला क्या होता है, संवेग का जो फॉर्मूला होता है आपको पता होगा, संवेग का एम वी। तो सिंपली क्योंकि अगर एक इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान भी सेम रहेगा और उसका ओनली वेग ही चेंज किया जा रहा है, यानी कि उसका जो प्लांक स्थिरांक है एच, एच भी नियत रहेगा, तो यानी लेमड़ा समानुपाती व्युत्क्रमानुपाती वी, ठीक है। अगर वी बढ़ता है इसका मतलब क्या होता है, देख सकते हो, यानी ये हो गया। अगर वी बढ़ता है, अगर वेग बढ़ता है, इसमें क्या है कि वेग बढ़ाया जा रहा है, वेग बढ़ता है तो तरंग दैर्ध्य क्या हो जाएगा, अपने आप ही डाउन हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल राइट हो जाएगा। डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य डाउन हो जाएगा, यानी घट जाएगी, ठीक है। तो ट्वेल्व क्वेश्चंस अपने कंप्लीट हो चुके हैं। तीन क्वेश्चंस अगर आप सभी कहोगे या नहीं कहोगे तभी मेरे को करवाने, आज का पंद्रह टारगेट था, पंद्रह क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आया था। अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लग रही हो तो ज़रूर एक बार लाइक कर देना, अगर मेरी मेहनत आपको अच्छी लगती हो तो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अच्छा क्वेश्चन है ये भी कि समान गतिज ऊर्जा, क्या समान गतिज ऊर्जा के प्रोटॉन तथा अल्फा कणों की तरंग दैर्ध्य lambda P and lambda lambda alpha है तो क्या होगा, तो किस प्रकार इनके बीच में संबंध आएगा, मतलब lambda P is equal to क्या होगा, लेमड़ा किस प्रकार इनको अल्फा को लिखना है अपन को, मतलब अल्फा कण की और अल्फा कण की और प्रोटॉन की जो तरंग दैर्ध्य है उसमें संबंध अपन को स्थापित करना है जब गतिज ऊर्जा सेम होती है। तो कौन सा फॉर्मूला यूज होगा, आप सभी पहले आंसर बताइए, फिर मैं कमेंट करूंगा। आपको तीस चालीस सेकेंड का आंसर टाइम देता हूँ मैं, जल्दी से आप आंसर बता दीजिए इसका। सभी इस क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट करने की कोशिश करिएगा, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा। दो क्वेश्चंस और बचे हुए हैं, सिंपल क्वेश्चन है वो थ्योरेटिकल क्वेश्चन ही है, बट थ्योरेटिकल क्वेश्चंस तो सारे थ्योरेटिकल क्वेश्चन थे आज के, लेकिन सभी में कॉन्सेप्ट लग रहा था, कौन से फॉर्मूले का कहाँ पे कॉन्सेप्ट लग रहा था, सारे कॉन्सेप्ट वाइज मैं आज पूरी डिटेल से आपको करवाता आ रहा हूँ। अगर आपको ऐसी क्लास और ऐसे ज़बरदस्त टॉपिक या स्टडी मटेरियल चाहिए तो आप अभी हमारे इस छोटे से चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको ये ज़रूर एसएमएस जैसे बड़े कॉलेजों में सिलेक्शन दिलाने में काम आएगा। हालांकि हमारे पास कुछ फैसिलिटीज़ नहीं है, बट फिर भी हम किसी से कम नहीं हैं, हमसे जितना हो सकेगा उतना हम आपसे करवाएंगे। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट हो जाएगा। लेमड़ा पी सम व्युत्क्रमानुपात समान lambda P is equal to क्या होता है, इज इक्वल टू होता है टू टू लेमड़ा अल्फा, ठीक है। किस प्रकार सोल्व करना है, तो इसका जो फॉर्मूला है lambda is equal to H upon lambda is equal to H upon two M E, यानी कि इसमें क्या क्या सेम दे रखा है उसने, एच कांस्टेंट है हट जाएगा और टू कांस्टेंट हट जाएगा, ई दोनों में सेम है तो ई भी हट जाएगा, यानी कि लेमड़ा समानुपाती लेमड़ा व्युत्क्रमानुपाती root two sorry root M. तो इसमें बस वैल्यू पुटअप करनी और आंसर निकाल लेना है। देखते हैं कैसे, तो ये जो सभी हट गए, लास्ट में बचा तो lambda P upon lambda alpha is equal to lem is equal to root M alpha and root M P, ठीक है। तो root M root sorry M alpha is equal to क्या होता है, फोर एम पी। आपको पता है, इसे पहले मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी, पहले वाले क्वेश्चंस में मैं बता चुका हूँ, तो आपके सामने लिख भी रखा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसमें वैल्यू पुटअप करनी है, एम पी से एम पी कट जाएगा, ऊपर बचा टू, टू अपॉन वन, यानी कि राइट आंसर हो गया अपना कौन सा वाला, यानी कि जो लास्ट में अपने पास आता है पी अपॉन अल्फा, यानी कि टू, यानी कि इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, lambda P is equal to two lambda alpha, तो ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह यानी कि फोर्टीन्थ, यदि निम्न कण समान वेग से गति कर रहे हो तो किसकी डी डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य अधिकतम होगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज का क्वेश्चन ऑफ द डे यानी कि डे ऑफ द क्वेश्चन यही बनने वाला है कि निम्न में से कण समान वेग से गति कर रहे हैं तो किसकी डी ब्रोगली, किसकी डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य अधिकतम होगी। यानी कि वेग तो क्या उनमें सेम है, लेकिन उनकी तरंग दैर्ध्य में क्या इफेक्ट पड़ेगा, वेग सेम होने के बाद भी क्या उनकी तरंग दैर्ध्य किसकी अधिकतम होगी, यानी कि तरंग दैर्ध्य किसकी सबसे ज़्यादा होगी। तो आपको ध्यान होना चाहिए। फॉर्मूला में बार बार करवा, lambda is equal to H upon P, यानी एच अपॉन पी यानी कि lambda is equal to H upon P यानी कि एच अपॉन एम वी। तो यहाँ पे क्या वेग सेम है तो वेग हट जाएगा, और एच क्या है यहाँ पे, एच आपका जो रहने वाला है कांस्टेंट है, तो इसको हटा देते हैं। तो इसको किसके व्युत्क्रमानुपाती करेंगे, लेमड़ा व्युत्क्रमानुपाती एम, यानी कि जिसका एम ज़्यादा होगा, जिस कुल मिला के बात यह हुई कि जिसका एम ज़्यादा होगा, जिसका एम ज़्यादा होगा यानी कि जिसका एम ज़्यादा होगा उसका लेमड़ा क्या होगा, कम होगा, और जिसका एम कम होगा उसका लेमड़ा क्या होगा, अधिक होगा। तो देखते हैं किसका एम सबसे, एम सबसे ज़्यादा है। तो सबसे ज़्यादा जो एम रहेगा वो आपको पता है एम पी किसका रहेगा, मैं आपके सामने दिखाता हूँ। इसका आंसर जो रहेगा ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्या ऑप्शन नंबर फोर यानी कि बीटा कण क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब किस प्रकार होगा आप सभी को मैं पता बताता हूँ। जो प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन का जो एम यानी कि द्रव्यमान कितना होता है, one point six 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 seven into ten के पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा है। जो न्यूट्रॉन का कितना होता है, लगभग उतना ही होता है जितना प्रोटॉन का होता है। अल्फा कण का, अल्फा कण का कितना होता है, अल्फा कण का जो द्रव्यमान होता है वो प्रोटॉन के द्रव्यमान का चार गुना होता है। कितना होता है, चार गुना होता है। कितना होता है, चार गुना होता है। और जो बीटा कण होता है, बीटा कण का सबसे कम होता है, यानी कि माइनस टेन के पावर थर्टी वन के जी में होता है, यानी कि सबसे कम किसका होगा, बीटा कण का। बीटा कण और इलेक्ट्रॉन एक ही चीज़ होती है, इलेक्ट्रॉन बोला है बीटा कण बोला है, एक ही बात होती है। तो सब जो अपना राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा बीटा कण। बट आपको ध्यान होना चाहिए कितना होता है इलेक्ट्रॉन का, अभी मैंने क्वेश्चंस भी करवाया था इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान से रिलेटेड, और क्वेश्चंस भी आपका आ गया। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि सबसे कम तरंग दैर्ध्य, जो अपन से पूछा है कि अधिकतम तरंग दैर्ध्य किसकी होगी, अधिकतम होगी, तो अधिकतम पूछा तो अगर आपसे कम पूछ लेता तो कम अपनी किसकी होती, कम होती, सबसे कम होती अपनी अल्फा कण की, क्योंकि ये प्रोटॉन के भी चार गुना इसका वेट होता है।
ठीक है दोस्तों, अपने चौदह क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। अपना लास्ट क्वेश्चन से जो आपको बता देना है, ओनली आंसर देना है इसका। डी ब्रोगली समीकरण दर्शाती है, तो क्या दर्शाती है डी ब्रोगली समीकरण? कणीय प्रकृति, तरंग प्रकृति, द्वैत पर, द्वैत प्रकृति या नॉन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होने वाला है वो होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, द्वैत प्रकृति दर्शाती है। कौन सी दर्शाती है? द्वैत प्रकृति दर्शाती है। तो दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो, अगर आपको मेरी मेहनत लगी हो हाँ कि मैंने मेहनत की है इस क्लास के लिए, तो ज़रूर क्लास को लाइक करना और अपने सारे फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करना। अगर क्वेश्चंस आपका यहाँ से इन क्वेश्चंस में से या जो टॉपिक आज के क्वेश्चंस मैंने करवाए इस टॉपिक्स में से अगर एक भी क्वेश्चन आपका बाहर चला जाता है तब बताना आप, कोई भी चीज़ बाहर नहीं जाएगी, चाहे AIIMS का एग्जाम हो चाहे नीट का भी अगर एग्जाम दोगे तो इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएंगे। नीट तक का कवर करवा रखा हूँ मैंने, ठीक है। क्वेश्चन यही कि फॉर्मूला एक ही है इस, इस टॉपिक में, डी ब्रोगली वाले अद्वैत प्रकृति में, द्रव्य की प्रकृति में एक ही फॉर्मूला है जिससे क्वेश्चन बनते हैं। तो मॉडर्न फिजिक्स के आप घबराए ना, मॉडर्न फिजिक्स आपकी मैं ज़बरदस्त करवा दूंगा और साथ का साथ आपका रिवीजन भी होता जा रहा है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले क्लास में, धन्यवाद।